बिहार दरुगा की प्रिलिम्स की तैयारी कर रहे हूं सभी अभ्यारतियों के लिए आज सेट नमबर 63 है और ये नई शुरुवात है नई परिच्छा की तो आप भी हमारे साथ रोज रात को 9 बजे जुड़े जरूर और हमारा चैनल वाइटे एजूकेशन को जरूर सब्सक् और 21 जी हां दोस्तों ये तीन डेट बहुत ज्यादा इंपरेंट है इस तीनों ही डेट को नमबर महिने के इस तीनों ही डेट को जी हां इन्रॉल किये गए हैं यहां पर कुछ मोग टेस्ट के तो आप भी इन्रॉल्मेंट करें यहां पर अन एकाडमी पर जाए जल्दी से और नीचे दिएगे सारे वो लिंक्स हैं जहां पर आप आविधन कर सकते हैं इन सभी के लिए जी हां दोस्तों यहां पर आपको आपकी लाइव रैंकिंग का पता चल सकेगा और आपके पेपर एनलेसिस यानि कि जो क्यूँ सेट दिया जाएंगे उसके एनलेसिस भी किया जाएंगे इसके अलावा इंग्रेजी और हिंदी के माध्यम से आपका एक्स्प्लेनेशन किया जाएगा 22 और 29 नवंबर यह दो तीतियों के यहां पर दोस्तों यहां आपके डेट मेंसन किये गए हैं सब्सक्रिप्शन के लिए तो जल्दी से जाए सब्सक्रिप्शन लेटे समय आप ध्यान रखेंगे आप कोड का यूज करेंगे रिफरेल कोड का जीत अंडर्सकोर एडी यू जिरो नाइन है ना तो यह कोड मैंने दे रखा डिस्क्रिप्शन में भी आप लोग वहां से कॉपी करके यहां पे 10% का इंस्टेंट डिसकाउंट भी ले सकते है हर एक सब्सक्रिप्शन पे तो चलिए दोस्तो लेकर चलते हैं आपको आज के सिनारियों में जहां से यह प्रश्न आप से पूछे जाएंगे तो आज का पहला प्रश्न क्या कहता है आप लोग यहां पे नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर कमेंट करेंगे किस उर्दू सायर ने लिखा है कि दिले नादान तुझे हुआ क्या है बिल्कुल आप्शन है आंसर है आपे दोस्तो मिर्जा गालिब ने लिखा है ऐ दिले नादान तुझे हुआ क्या है तुझे हुआ क्या है मिर्जा गालिब जो है दोस्तों बहादूर साह द्वीतिये के समधी भी थे ठीक है समधी थे उनके और मिर्जा गालिब जो थे वो मुगल काल के अंत के प्रशिद उर्दू शायर हुआ करते थे दोस्तों तो यह ध्यान रखेंगे आंसर हम भी कर लेंगे सवाल नंबर चलते हैं दोस्तों यहां पर दो पर निमलिखित निर्ट्यों में से किस में से एक एकल निर्ट्य होता है जी हां दोस्तों एकल निर्ट्य की अगर जब भी चर्चा करें तो मोहिनी अट्टम का नाम याद रखेगा और ये केरल का सास्त्रे निर्थे हैं ठीक है ये ध्यान रखेंगे क्या मोहिनी अट्टम सी नंसर हो जाएगा लेकिन कुछ फेमस निरित्टे हैं जो कि आंदराप्रदेस के कुछी पोड़ी है और भरत नट्यम जो है और कोमी यह है कोल्टम जो है कावड़ी यह सारे तामिल नाडों के हैं तो थोड़ा ध्यान रखेंगे यहाँ पे वैसे आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा सवाल नंबर तीन पर चलते हैं यदू वेंदू स्टेडियम किस सहर में है तीसरे का आंसर करेंगे दोस्तो यदू वेंदू जो स्टेडियम है वो पटियाला में है बी इस दा राइट आंसर आपको बता दे कि एक चावल का अनुसंधान ये कटक से अगर सवाल यहाँ बने तो चावल के अनुसंधान के लिए फेमस है ठीक है और जैपूर को आपको पता है ग लोक मत तैयार करना जो कि इसका कार्य नहीं होता है लोस्तो आपको बताना चाहेंगे कि केंद्रियम मंत्री परष्फ कारी जो है वो लोगमत तैयार करना नहीं होता है मंत्री परश्ःत का जो समोही कूरुप से अगर देखा जाए तो लोग सबा के प्रति उत्तरदाई होता है और मंत्री परश्ब्स का सदस्टी ने रहे होता है वैधानिक और अरब करोड की अधिक सःता शायता दे दी है कि बिलकूल त्रिपूरा राज जी को दिया गया है दोस्तों आंसर हम क्या कर लेंगेे कर लेंगे दोस्तों आपको बताना होगा स्दानी का स्वर्ण मंदिर किसマट यह बनवाय है और यह बहुत बार कोशिन पूछा गया है और हो सकता है कि एकस्पेक्टेड है तो पूछा भी जा सकता है बिलकुल आंसर क्या कर लेंगे दोस्तों यहां पर जी हां अरजुन देव गुरु अरजुन देव थे आंसर एक कर लिजिएगा दोस्तों यह अच्छा अमरीच सर का जो शहर है वो स्थापना किसने कर आया था तो अगर अमरीच सर शहर की बात करें तो गुरु रामदास का नाम याद रखेंगे आप लों यह सरदारों के सिखों के प्रमुख गुरु थे यह ठीक है त्यान रखेंगे सवाल नंबर 7 पर चलते हैं इस्राइल देश की स्थापना कब होई इस्राइल देश की स्थापना होई थी दोस्तो 14 मई यहां अब तो देट आपको पता हो गया 1948 को सवाल नंबर यहां पर आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहां यह हो जाएगा सवाल नंबर 8 पर चलते हैं वर्शा रितु में वायो मंदल के सरवाधिक आधरता कब पिद्दमान रहती है रोज रात को 9 बजी हमारे साथ जुड़िए यह मोग्टेश इंपोर्टेंट है और सुबह का करेंट जो है आपका जो वीडियो है आपका बिहारत्रों का मेंस के लिए वो सुबह के 10 बजे दिया जा रहा है लेकिन आज आज आपका आप लोगो नहीं मिल पाया होगा कि इंटरेट का थोड़ा सा सर्वर खराब था इसलिए नहीं मिला है चलिए बिलकुल यहां पर आंसर क्या कर लिए दोस्तों it's a माध्यां के सहर जहां दोस्तो अनमाध्यां के समय चीके आंधर के अगर लिए वर्षा रितु में वायुमंगिल के सरवाधिक आधरता माध्यम के समय विदमान रहती ए इस दराइट अंसर सवाल नंबर चलते हैं दोस्तो नाइन पे मात्रकों की अंतराष्टि एसाई कब से ल यह भी आप ध्यान रखेंगे सवाल नंबर चलते हैं दस पे दोस्तो अगर एक कमरे में एक चालू रेफ्रेजरेटर के दरवाजे खुले छोड़ दिये जाए तो बिल्कुल आंसर करेंगे कमरा धीरे धीरे गरम हो जाएगा जीहां आंसर हम डी कर लेंगे नोट कर किसे लोक लेखा समीती के अध्यक्ष के रूप में नुक्त किया गया है बिल्कुल अधीर रंजन चौधरी इस दर राइट आंसर नोट कर सकते हैं वे कॉंग्रेस पार्टी के लोग सांसद लोग सभा के सांसद भी रह चुके हैं और आपको बता देक अधीर रंजन चौध पार्टी जो हैं वो लोक लेखा समीती के अध्यक्ष के रूप में नुक्त किये गया है आंसर एक कर लेंगे दोस्तों सवाल नंबर चलते हैं 12 की तरफ किस देश को 3 से 8 सेप्टेंबर को कुरुक्षेतर में होने वाले गीता जैनती महतसा के लिए भागिदार देश के रू सवाल को नेपाल की राज़ानी काटमांडू होती है ध्यान रखेंगे सवाल नंबर चलते हैं 13 पे मुख्य मंत्री नितिश कुमार द्वारा जल जीवन हर्याली अभियान का सुभारम कब किया गया बिलकुल आंसर ध्यान रखेंगे इट्सट डी 9th of August 2019 बिहार के मुख्य मं भारा जल जीवन हर्याली अभियान का सुभारम किया गया डी इस दराइट आ अंसर सवाल नंबर चलते हैं 14 की तरफ यदि दो देशों में युद्भ च्छ़ध जाता है तो युद्भ बंद करने के समक्ष संस्था कौन सी है है यदि दो देशöं में युद्भ च्छ़ध तो युद्ध बंद करने का सुरक्षा परिशद या सक्षम संस्था होती है कौन दोस्तों सुरक्षा परिशद B is the right answer अच्छा सुरक्षा परिशद जो है इसके बारे में एक चीज नोट कर लीजिएगा आप लो कि ये UN का सबसे महत्यपुन संस्था है कहां का United Nation का ठीक है अच्छा सुरक्षा परिशद चांती या फिर युद्ध के लिए जिमेवार होता है ठीक है ये भी आप ध्यान रखेंगे सवाल नंबर 15 पे चलते हैं दोस्तों राज्यपाल पद परन्युक्त के लिए अभ्यारती की आयू कितनी होनी चाहिए इसलाम धर्म भारत में लेने का सरप्रसम श्रेक इसको गया लाने का है तो इसलाम धर्म भारत में लाने का सरप्रसम श्रेक इया है दोस्तों मुहम्मद बिन काश्रीम को ठीक है आंसर यहाँ पे डी कर लीजीगा इस दर राइट आंसर मुहम्मद बिन काश्रीम जो है ये 712 इसवी में सिंधिक पर विजय प्राप्त किये थे और इसलाम धर्म के संस्थापक हजरत मुहम्मद है यह आप लोगों को पता होना चाहिए ठीक है सवाल नमबर चलते हैं 17 पे दोस्तों हाल ही में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के प्रमुक सचिव के रूप में किने नियुक्ति आ गया था हाल ही में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के प्रमुक सचिव के रूप में किने नियुक्ति आ गया था तो यह ध्यान रखेंगे अगले सवाल पे चलती हैं 18 पे दोस्तों समिधान की अनुचे 370 के किन खंडों को राष्टपती ने अधिसूशना जारी कर खतम कर दिया है तो यह करेंट का कोशन है और 370 धारा से जुड़े हुए और इसके अलावा दोस्तों यहां पे जो तीन तलाग से जुड़े हुए तथ्यों पे सवाल जरूर रहेंगे आपके परिक्षाओं में तो इस बात का ध्यान जरूर रखेंगे आप लो आंसर डी कर लेंगे दोस्तों बी और सी दोनों ही खंड दो और खंड तीन यहां एक अधिसूशना जारी की गई है यहां पर जिसको आप समाप्त कर दिया गया था सवाल नंबर चलते हैं 19 पे जम्मो किश्मीर के पुनरगठन कानून 2019 के तहत राजी का नया सुरूप क्या होगा तो यह देखे यह भी वही सेम कोशन है वही से तो जम्मो किश्मीर राजी के दो हिस्सों में बढ़ कर यह दोनों ही किंद्रशासित बन गया है जी आंसर यह कर लेंगे यहाँ पी इस दर राइट आंसर और यह बना है जम्मो किश्मीर और यह बना है लदाग विदेशी राजा जिन्सने समुंद्र गुप्त ने से अनुरूद किया था कि उसे भारत में बहुत विहार बनने की अनुमती दी जाए वह क्या था बी इस दर राइट अंसर भी मेज वरमन इस दर राइट आंसर जी हां आंसर क्या कर लेंगे स्वाल नंबर चलते हैं 21 पर अलबर्ट अंस्टीन कौन सा वाद यंथ्र बजाने के लिए निपोन थे यह सवाल पूछा गया है बी पी एसल में तो सापिक्षता का देखे आपको निपोन हुआ करते थे तो यह आप लोग आंसर क्या कर लेंगे C यहाँ पर आंसर कर लेंगे दोस्तो 21 का राइट हो जाएगा C is the correct answer सवाल नंबर चलते हैं 22 पर आप लोग भी सभी आंसर करेंगे यहाँ पर जितने भी छातर यहाँ पर जुड़े हुए हैं एक बार वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे ताकि यह सारे डिटेल जो हैं उन तक पहुँच सके व्यास सम्मान पाने वाली प्रथम महिला कौन थी जल्दी से आंसर कर लेंगे 22 का exactly answer A हो जाएगा दोस्तो चित्र मुगदल is the right answer नोट कर लेंगे दोस्तो ब्यास सम्मान सहित्य के छेतर में दिया जाता है यह भी आप नोट कर लेंगे सवाल नंबर शलते हैं 23 पे निम्ण में से कौन सी रभी फसल की नहीं है नहीं बोल दिया गया है 23rd का आंसर क्या कर लेंगे इडसर A भिंडी जो है वो रभी फसलों में नहीं आती है ठीक है यह आप ध्यान रखेंगे आंसर क्या हो जाएगा यह is the right answer रभी फसल अक्टूबर नॉवंबर के महिने में बोई जाती है यह भी आप ध्यान रखेंगे सवाल पूछा गया है एक्जाम में आपके पुराने तो आयूश मंत्राले ने लोगों के योग केंद्र और प्रसिक्च को का पता लगाने के मदद करने के लिए कौन सा एप लॉंच किया है बिलकुल आंसर करेंगे योग लोकेटर B is the right answer नोट कर लेंगे दूस्तो सवाल नंबर चलते हैं 25 पे तारों के मध्य दूरी ज्यात करने की काई को क्या कहते है प्रकास वर्स is the right answer दी is the right answer या और शाए एक पार्सिक में 3.26 प्रकास वर्स होता है यह आप काल्कुलेट जरूर कर लिजीगा सवाल नंबर चलते हैं 26 पे अंतराष्टी निंसल मंडेला दिवस प्रति वर्स मनाय जाता है 26 का अंसर करेंगे यह 18 जुलाई नोट कर लेंगे दूस्तो यह निंसल मंडेला दिवस मनाय जाता है प्रतिक शाल अंतराष्टी तोर पे आंसर हम ये कर लेंगे 15 जुलाई को विश्वे कॉसल दिवस 11 जुलाई को विश्वे जनसंख्या दिवस ये आप नोट कर सकते हैं हां से सवाल नमबर 27 पे चलते हैं आम बजट 2019 में जन्धन खाता धारक महिलाओं के लिए कितने रुपे ओभर ड्राफ की सुविधा देने का एलान किया गया है आंसर कर लेंगे दोस्तों इट्सथ सी 5000 रुपेज जियों ओभर ड्राफ कर सकती हैं महिलाएं सवाल नमबर 28 पे चलते हैं कोयल किस राज जी की राज जी की पक्षी है जल्दिस आंसर करेंगे सी जारखंड इस दर राइट आंसर नोट कर सकते हैं और कोयल जो है अपने मधूर स्वर के लिए प्रशिद है कोकिला लत्ता मंगेशकर को भारत में भी कहा जाता है कोकिल ठीक है यह ध्यान रखेंगे सवाल नमबर 29 यूके इंडिया अवर्ड 2019 के तहत ग्लूबल आइकन ऑफ दे यर रूप में किसे चुना गया है सवाल यहां इंपोर्टेंट है आंसर करेंगे अ कुनाल नायर इस दो राइट आंसर कुनाल नायर इस दो राइट आंसर नोट कर लेंगे आंसर ए हो जाएगा और यह भारती अमरिकन एक्टर है जिन्हें राजीश रमायन कुत्रा पल्ली के भूमी का निभाई थी यह भी आप ध्यान रखेंगे सवाल नमबर 30 पे चलते हैं इन में से किसकी आत्मकता है जल्दी सांसर कर लेंगे यह है दोस्तो अनुपम खेर यह बॉलिवूड के एक एक्टर रह चुके हैं और अब यह बहुत कम फिल्में बनाते हैं सवाल नमबर 31 प्रित्वी अपने अक्षपर परित एक डिगरी देशांतर कितने समय घूमती है 31 का आंसर C कर लिजेगा चार मिनट में जिना दोस्तो C is the right answer एक डिगरी देशांतर चार मिनट के समय में घूमती है सवाल नमबर चलते हैं 32 पे आरे सब्द का साब्दी कर्थ क्या है जल्दी से आंसर कर लेंगे 32 का आंसर D कर लिजेगा दोस्तों जिहां आरे सब्द का साब्दी कर्थ होता है स्रेष्ट या कुलीन यह नोट कर लिजेगा यहाँ पे सवाल नमबर 33 पंबन जो द्वीप इस्थित है पंबन जो द्वीब इस्थित है 33 का अंसर कर लेंगे दोस्तों यहाँ पे यहाँ भारत और स्रिलंका के बीच में यह आप नोट कर लिजीगा पंबन जो है यह द्वीब कहां इस्थित है तो भारत और स्रिलंका के बीच में इस्थित है A is the right answer सवाल नंबर चलते हैं 34 पे वह देश जो की लैंड ओफ को ऑपरेटीव के रूप में जाना जाता है यह देश जो की लैंड ओफ को ऑपरेटीव के रूप में जाना जाता है 34 का अंसर किजीगा डेनमार्क is the right answer नोट कर लिजीगा दोस्तों लैंड ओफ मिडनाइट के रूप में कौन सा देश जाना जाता है लैंड ओफ मिडनाइट सन नौर्वे को कहते हैं यह भी आप ध्यान रखेंगे बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है यह प्रशना सवाल नंबर 35 पे चलते हैं मानचित्र पर सागर की लवनता को दर्साया जाता है 35 का अंसर कर लिजीगा मानचित्र पर सागर की लवनता को आईशो शोलाइन के द्वारा दर्साया जाता है तो आईशो अंसर हम B करेंगे यहाँ पे is the correct आईशो जो आईशो क्लाइन जो होते हैं अगर C की बात करें यहाँ पर दोस्तों यह चुम्बकी गर्ती की समानता वाले स्थानों के मिलान करती है और आईशो सोहेल जो है यह यह डी वाला जो option है यह आप ध्यान कर लेंगे दोस्तों यह सूरी के ताप की समान अवधी वाले जितने स्थान है उनको मिलाने वाले को यह कहते हैं तो यह ध्यान रखेंगे आंसर यहां पर बी हो जाएगा 36 पे चलते हैं ब्रह्मा विश्णु और महेंश की त्रिमूर्ती वाला प्रशिद मंदिर किस सहर में है 36 का आंसर कर लेंगे यहां पर दोस्तो इटसर बी सुचिंद्रम बी सुचिंद्रम इस दर राइट आंसर नोट कर सकते हैं दोस्तों यहां से रमिश्वरम में विवेका नंद का इसमारक है यह आप लिख लिजे मदुरई में पांडो वंस की राजधानी बनाई गई मदुरई में मिनाक्षी मंदीर है मदुरई को उत्सवों का शहर खाया था यह सारी चीज़ लिखिए जो अलग से तथ्य बताय जा रहे हैं यहां पे उसके बारे में सवाल नंबर 37 गुड फ्राइडे किस से समंदित है गुड फ्राइडे समंदित है दोस्तो इशा मसी की सूली से जियां दोस्तो भी हम उत्तर कर लेंगे इशा मसी को सूली पर रोमन गवर्नर पोटियस ने चड़ाया था इशाई धरम का पवित्र चिन क्रॉस होता है यह भी सवाल नंबर 38 पर चलते हैं उत्तर पश्चिम भारत में सरद रितू में वर्षा का कारण क्या है आंसर कर लेंगे इट्स ए पश्चिमी ऑदाब है जियां रितू वर्षा में तामिल लाड़ों में मुखेत वर्षा जादा होती है है ना रितू वर्षा में ठंडी के समय में सबसे ज़्याद बारिश होती है ब्यापिक जो वहां की ब्यापारिक पवने हैं लोग लगबग 30 डिगरी उत्री और दक्षनी अक्षांसों के छेतर पर उपोष्ण जो उच दाब के कटी बंधों के भूमद्य रेखाई निम्ल वायुदाब को कहते हैं वहां पर यह आप मैं फिर से आपको रिपेट कर देता हूं कि जो व्यापारिक पवन होते हैं वो लगबग 30 डिगरी उत्री और दक्षनी अक्षांसों के छेतरों का या उच वायुदाब के कटी बंधों से भूमद्य रेखिए निम्ल वायुदाब कहे जाते हैं ठीक है आंसर कर लेगेगा स सवाल नंबर 40 सरदार सरुवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है बिलकुल आंसर करेंगे दोस्तों जियां कुछ परियोजना है और उससे जोड़ी होई नदियों के नाम में बताऊंगा लेकिन अगर सबसे पहले सरदार सरुवर बांध की बात होई तो नर्मदा नदी का नाम याद रख लिजिएगा C अच्छा माता टीला परियोजना ये कोशन पूछा गया है पूछा जा सकता है बिहार दरोगा में भी तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अन एकेडमी पे जल्दी से जाके फॉलो करें और वहाँ पें ड्रॉल करें सारे लिंक्स मैंने दे रखें डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को तो बबाई टेक कियर ध्यान रखीगा अपना और अपने परिवार का धन्यवाद